Hi guys welcome to my channel once again so friends market में Realme company के नए smartphone Realme GT Master Edition smartphone को लेकर बहुत दिनों से लीक्स डिटेल सामने आ रही है। लेकिन दोस्तों, अब इस स्मार्टफ़ोन की लगभग सभी कंफर्म स्पेसिफिकेशन सामने आ चुकी है और इस स्मार्टफ़ोन को कंपनी आने वाली 21 जुलाई को मार्केट में लॉन्च करेगी। लेकिन दोस्तों, इसी स्मार्टफ़ोन की टक्कर में पोको कंपनी भी अपने नए स्मार्टफ़ोन Poco F3 GT को लेकर आ रही है, जो कि दोस्तों कंपनी का एक बढ़िया और अच्छा पावरफुल स्मार्टफ़ोन होने वाला है। और दोस्तों, यह स्मार्टफ़ोन आपको मार्केट में आने वाली तेईस जुलाई को देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, मार्केट में इन दोनों ही स्मार्टफ़ोन की कड़ी टक्कर होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस, क्योंकि दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको लगभग एक जैसे ही पावरफुल फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इन दोनों ही स्मार्टफ़ोन को कंपेयर करके बताएँगे कि आपके लिए इनमें से कौन सा स्मार्टफ़ोन बढ़िया रहेगा, किस स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया फीचर्स मिलेंगे और आपको इनमें से कौन सा स्मार्टफ़ोन खरीदना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आप एक बढ़िया और अच्छे पावरफुल स्मार्टफ़ोन का वेट कर रहे हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा और लास्ट तक ज़रूर देखें और यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हमेशा की तरह ही वीडियो की शुरुआत करेंगे इन दोनों ही स्मार्टफ़ोन के लुक और इनके डिज़ाइन के साथ। दोस्तों, अगर बात की जाए Poco F3 GT smartphone के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन का लुक और इसका design Redmi K40 gaming edition के जैसा होगा, क्योंकि दोस्तों ये स्मार्टफ़ोन उसी स्मार्टफ़ोन का रीब्रांडेड होगा जो कि इंडिया में Poco F3 GT smartphone के नाम से लॉन्च किया जाएगा। जबकि दोस्तों बात की जाए Realme GT Master Edition smartphone के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन अंदर आपको कंपनी ट्रिपल कैमरा सेंसर देने वाली है और इसके अंदर भी आपको पंच होल नोच डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों इन दोनों स्मार्टफ़ोन का डिज़ाइन अलग अलग टाइप का होने वाला है। तो दोस्तों अगर इनके फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों Realme GT Master Edition smartphone अंदर आपको कंपनी छह पॉइंट तिरतालीस इंच की full H D super AMOLED punch hole notch display देने वाली है, जो कि एक हज़ार अस्सी गुणा चौबीस सौ पिक्सल के रेजोल्यूशन के साथ होगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो बीस अनुपात नौ होगा। और इसकी कॉर्निंग के ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का भी सपोर्ट मिलेगा। वहीं अगर दोस्तों बात की जाए Poco F3 GT smartphone के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफ़ोन अंदर आपको कंपनी छह पॉइंट सड़सठ इंच की full H D punch hole notch display देने वाली है, जो कि एक हज़ार अस्सी गुणा चौबीस सौ पिक्सल के रेजोल्यूशन के साथ होगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो भी बीस अनुपात नौ होगा और इसकी कॉर्निंग के ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर भी आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलेगा। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफ़ोन की डिस्प्ले के डिफरेंस की बात की जाए तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको वैसे तो बढ़िया और अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिलेगी, लेकिन दोस्तों Poco F3 GT smartphone के अंदर आपको ओलेड पैनल देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको दोस्तों बड़ी डिस्प्ले भी देखने को मिल जाएगी। कैमरा सेटअप के बारे में बात की जाए तो दोस्तों Realme GT Master Edition smartphone के अंदर आपको कंपनी चौसठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और बत्तीस मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देने वाली है। वहीं अगर दोस्तों Poco F3 GT smartphone के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इसके अंदर भी आपको कंपनी चौसठ मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देने वाली है। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफ़ोन के रियर कैमरा के अंदर आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। दोनों ही स्मार्टफ़ोन के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसे ही रियर कैमरा सेंसर देखने को मिलेंगे, लेकिन दोस्तों इनके फ्रंट कैमरा के अंदर आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों फ्रंट कैमरा के मामले में Realme GT Master Edition smartphone आगे रहने वाला है। इसके अंदर आपको दोस्तों कंपनी शायद बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देने वाली है। और दोस्तों अगर बात की जाए इन दोनों स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन को कंपनी मार्केट में आठ जीबी और बारह जीबी रैम के साथ उतारने वाली है, जिनके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों मार्केट में इन दोनों ही स्मार्टफोन को कंपनी शायद दो दो वेरिएंट में उतारने वाली है। बाकी दोस्तों Poco F3 GT smartphone का आपको शायद मार्केट में छह जीबी रैम वाला वेरिएंट भी देखने को मिल सकता है। और दोस्तों अगर बात की जाए इनके प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन अंदर आपको बढ़िया और अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों Realme GT Master Edition smartphone अंदर आपको कंपनी ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन 870 का चिपसेट देने वाली है और यह मोबाइल एंड्रॉइड 11 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करेगा और ग्राफिक के लिए इस मोबाइल के अंदर आपको एडिनो 650 का जीपीयू देखने को मिल जाएगा। जबकि दोस्तों Poco F3 GT smartphone के प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 का चिपसेट देने वाली है और यह मोबाइल एंड्रॉइड 11 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करेगा। और ग्राफिक के लिए इस मोबाइल के अंदर आपको माली जी सेवेंटी सेवन का जीपीयू देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोसेसर के डिफरेंस की बात की जाए तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी बढ़िया और अच्छा पावरफुल प्रोसेसर प्रोवाइड कराने वाली है, जिससे दोस्तों ये दोनों ही स्मार्टफोन आपको बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाले हैं। और दोस्तों अगर बात की जाए इनकी बैटरी के बारे में तो दोस्तों Realme GT Master Edition smartphone अंदर आपको कंपनी पैंसठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली तैतालीस सौ एमएएच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराने वाली है, जबकि दोस्तों Poco F3 GT smartphone अंदर आपको सड़सठ वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पांच हजार पैंसठ एमएएच की पावरफुल बैटरी देने वाली है। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन की बैटरी के डिफरेंस की बात की जाए तो दोस्तों बैटरी के मामले में भी Poco F3 GT smartphone आगे रहेगा। इसके अंदर आपको दोस्तों फास्ट चार्जर भी बड़ा देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको दोस्तों बैटरी तो और भी ज्यादा पावरफुल देखने को मिलेगी। तो दोस्तों कुल मिलाकर देखा जाए तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी पावरफुल फीचर्स प्रोवाइड कराने वाली है, लेकिन दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के प्राइस के अंदर आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों लीक्स डिटेल के मुताबिक Realme Master Edition smartphone का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग पंद्रह हजार रुपए के आसपास देखने को मिलेगा, जबकि दोस्तों Poco F3 GT smartphone का शुरुआती वेरिएंट आपको लगभग तीस हजार रुपए के आसपास देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आप इनमें से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।